सबसे पहले फ़ोन पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि बाइक का इंश्योरेंस का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इंश्योर अ बाइक पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको बाइक का फुल नंबर डालना है विद स्टेट कोड। बाइक का नंबर डालने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका जो भी बाइक है वो यहाँ पे विद मॉडल दिखने लगेगा और रजिस्टर्ड ईयर भी यहाँ पे आपको दिखेगा। यहाँ पे आपको नो पर क्लिक कर देना है अगर आपका इंश्योरेंस 90 डेज से पहले का एक्सपायर किया हुआ नहीं है तो यहाँ पे नो रहेगा और यहाँ पे व्यू कोर्स पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको बहुत सारे कंपनीज़ का ऑप्शन मिलेगा, किस कंपनी के थ्रू आप अपने बाइक का इंश्योरेंस करना चाहोगे। तो यहाँ पे गो डिजिट का देख सकते हो कि सबसे सस्ता जो है इंश्योरेंस का ऑप्शन है सेवन थर्टी एट का ओनली। बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो पैकेज मिलेगा क्लेम का वो यहाँ पे twenty two thousand seven hundred ninety one है, जो कि कम है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट प्लान है, हाईएस्ट एक्सपेंसिव प्लान है वो टाटा ए आई जी जनरल का है, जो कि थाउजेंड रुपीज़ का है, थाउजेंड टेन ट्वेंटी सेवन का। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि क्लेम का भी जो पैकेज है वो यहाँ पे बढ़िया है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो कि आपको किस कंपनी के थ्रू जाना है। तो यहाँ पे मुझे बहुत ही अच्छा जो है पैकेज दिख रहा है, वो बजाज का पैकेज दिख रहा है, जो कि क्लेम का जो पैकेज है वो भी बढ़िया है और यहाँ पे रेट भी ज़्यादा हाई नहीं है, सेवन सेवन नाइन है। तो मैं इसी प्लान को लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और सिलेक्ट प्लान पे नीचे यहाँ पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद आपको अपने ओनर का डिटेल्स आ जाएगा, बाइक जिसके नाम से है और मोबाइल नंबर आ जाएगा। और यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस ज़रूर डाल लेना है, जिस ईमेल एड्रेस पे यहाँ पे देख सकते हो कि जो आपका पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स है वो इस ईमेल पे भेजा जाएगा। ईमेल आईडी एंटर करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि पर्सनल एक्सीडेंट कवर का भी जो यहाँ पे 15 लाख का जो पैकेज है वो एडिशनल पैकेज है, जो कि आप ले भी सकते हो और नहीं भी ले सकते हो। तो उसको लेने के लिए आपको थ्री हंड्रेड थर्टी वन रुपीज़ का एडिशनल पेमेंट करना होगा, जो कि इसको टिक करने के बाद ये ऐड हो जाएगा। और यहाँ पे आपको नॉमिनी भी सिलेक्ट कर लेना है और नॉमिनी का जो है नेम एंड एज यहाँ पे एंटर कर देना है। तो मैं इस पैकेज को नहीं ले रहा हूँ तो मैं इसको सिलेक्ट नहीं करूँगा। उसके बाद आपके बाइक का टोटल डिटेल्स आ जाएगा, बाइक का नंबर आ जाएगा, रजिस्ट्रेशन डेट आ जाएगा, इंजन नंबर और चेसिस नंबर, ये सारे यहाँ पे दिखने लगेंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन और आ रहा है, I have a bike loan. अगर आपका बाइक का लोन चल रहा है तो वो यहाँ पे यस करेंगे, अदरवाइज़ नो करेंगे।
प्रीवियस पॉलिसी डिटेल्स भी डालनी है, इससे पहले जो भी आपका चल रहा है, जो भी आपका इंश्योरेंस अभी चल रहा है या ख़त्म हो चुका है तो उसका डिटेल्स यहाँ पे डालना है। पॉलिसी एक्सपायर कब होगा, यहाँ पे प्रीवियस इंश्योरेंस कंपनी का नाम भी सिलेक्ट करना है। तो प्रीवियस जो कंपनी मेरा है वो टाटा ए आई जी है, तो मैं उसका नाम सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे पॉलिसी नंबर ऑटोमेटिक यहाँ पे आ चुका है। और यहाँ पे अगर आपने ये प्रीवियस पॉलिसी में अगर आपने क्लेम किया है तो यहाँ पे यस करेंगे, अदरवाइज़ नो करेंगे और उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद एक बार आपको रिव्यू करना है। रिव्यू करने के बाद फाइनली आपको बाय कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि फिर से यहाँ पे बाइक ओनर का नाम, बाइक ओनर का बाइक का नंबर और यहाँ पे बाइक का डिटेल्स और यहाँ पे कौन सा प्लान आप ले रहे हो वो प्लान यहाँ पे पूरा दिख रहा है। तो ये चीज़ें आप एक बार रिव्यू करके यहाँ पे आप इसको बाय प्लान पर क्लिक करेंगे। तो बाय प्लान पे क्लिक करने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ जो कि सेवन हंड्रेड कुछ रुपीज़ का जो है वो प्लान था और अभी आप देख सकते हो कि फ़ाइनल पेमेंट जो मैं करने जा रहा हूँ वो नाइन हंड्रेड नाइनटीन है। तो चलिए इस पर क्लिक करके देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ इसमें ऐड हो गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सेवन हंड्रेड फोर्टीन रुपीज़ का जो है वो bike insurance है और ऑन डैमेज प्रीमियम जो है वो सिक्सटी फाइव का ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड हो चुका है और G S T one forty rupees यहाँ पे देना पड़ेगा अलग से, जो कि इसमें ऐड हो चुका है। तो टोटल हमें जो पेमेंट करना है वो नाइन हंड्रेड नाइनटीन का है। तो चलिए इस पर गॉट इट पे क्लिक करके और यहाँ पे बाय प्लान पर क्लिक कर देते हैं। बाय प्लान पे क्लिक करने के बाद ही आप पेमेंट के सेक्शन पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है कि आप किस तरह से पेमेंट करेंगे। तो आप अपने फ़ोनपे के U P I U P I से भी पेमेंट कर सकते हो और या अदर यूपीआई भी ऐड करके कर सकते हो। यहाँ पे ऐड डेबिट और क्रेडिट कार्ड भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं कार्ड से पेमेंट करने जा रहा हूँ, तो यहाँ पे क्लिक करूँगा कार्ड पे और यहाँ पे आपको कार्ड का डिटेल्स एंटर करना है। तो चलिए फटाफट से इसको कर लेते हैं। तो पेमेंट यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है। तो पेमेंट यहाँ पे पेड हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और व्यू पॉलिसी का भी ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे। व्यू पॉलिसी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पॉलिसी का डिटेल्स आ चुका है। तो पॉलिसी सर्टिफिकेट भी यहाँ पे मिल चुका है। पॉलिसी डॉक्यूमेंट है यहाँ पे, इस पर क्लिक करके देखते हैं। तो यहाँ पे पॉलिसी डॉक्यूमेंट पे क्लिक करने के बाद सेंड का ऑप्शन आ रहा है। तो चलिए इसको सेंड कर देते हैं मेल पे। और यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा डिटेल्स आ चुका है। और यहाँ पे आपको हेल्पलाइन का नंबर भी यहाँ पे डिटेल्स में आ रहा है और यहाँ पे एक ऑप्शन है। तो गाइज़ ये कुछ इस तरह से पॉलिसी डिटेल्स यहाँ पे दिख रहा है। पॉलिसी सर्टिफिकेट नंबर मिल चुका है यहाँ पे और पॉलिसी डॉक्यूमेंट है यहाँ पे। मेल पे क्लिक करके आप मेल पे सेंड भी कर सकते हो। तो ये पॉलिसी डॉक्यूमेंट आपके मेल पे चला जाएगा और यहाँ पे आपको डिटेल्स दिख रहा है कि कब तक इसकी वैलिडिटी है। तो ये twenty first June two thousand twenty three तक इसकी वैलिडिटी वैलिडिटी हो चुकी है। प्रीमियम यहाँ पे क्लेम का एक ऑप्शन है, क्लेम पे हम अगर हम क्लिक करते हैं तो Let's see. तो यहाँ पे पूरा दिखा, यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन है वो उसको आप खुद से रीड कर सकते हो।